बच्चों, आज हम लोग कहानी सुनेंगे सबसे खास हांडी। कहानी शुरू करते हैं। उफ, मैं अपनी ज़िंदगी से ऊब चुकी हूँ। हर दिन एक ही जैसा है। लोग मुझमें खाना भरते हैं और फिर गर्म चूल्हे पर चढ़ा देते हैं। मुझसे खाना परोस कर वे मुझे रगड़ रगड़ कर धोते हैं। आह! फिर वे मुझे कहीं दूर पटक देते हैं, जब तक अगली बार उन्हें मेरी ज़रूरत न हो। मगर मुझे तो कुछ नया करना है। मेरा एक बहुत बड़ा सपना है, दुनिया देखने। दूसरे बर्तनों ने मुझे समझाया, तुम एक आम सी हांडी हो और हमेशा वही रहोगी। मुझे उन पर बहुत गुस्सा आया और मैं ताक से नीचे कूद गई और घर छोड़कर निकल पड़ी नई नई चीज़ों की तलाश में। रास्ते में मैंने एक प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया। फिर एक दिन में एक नन्हे सिपाही की टोपी और ढाल बनी और एक उभरते गायक का बाजा भी। मैंने एक छोटे से पौधे की देखरेख भी की, जब तक वह फल फूल ना गया। मैं दूर देशों तक घूमी और हर मौके पर दूसरों की मदद की। मैंने जो सपना देखा था वह पूरा हुआ। आखिरकार मैं अपने दोस्तों से मिलने घर लौटी। मैंने उन्हें रोमांच से भरी अपनी ज़िंदगी के बारे में बताया। तुम भी जो चाहो वो कर सकते हो, मैंने उनसे कहा। पहले तो उन्होंने मेरी बातों पर विश्वास नहीं किया। उन्हें सपने देखने की आदत जो न थी। मगर धीरे धीरे मेरे दोस्त भी सपने देखने लगे, नई नई चीज़ें आजमाने लगे। अब रसोई में रोज़ नई हलचल मचती है।
मैं अब भी पूरी दुनिया घूमती हूँ और सबसे पूछती हूँ, तुम्हारा क्या सपना है? तो बच्चों, आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी? अच्छा, आप लोग बताइए, आप लोगों के क्या क्या सपने हैं? आप लोगों ने क्या सोचा है? बड़े होकर क्या बनना है आप लोगों को?